वो जलोदर से पीड़ित हो गए, दुखी हो गए। तब उनने कहा जाकर महर्षि वशिष्ठ के पास कि आप मेरे कुलगुरु हैं, कुछ न कुछ मुझे मार्ग तो बताओ। अब ये जलोदर से नहीं और वो पुत्र कहाँ है पता नहीं, इसके लिए मुझे क्या करना होगा। तो उन्होंने सब तरफ से देखा और कहा कि मैं फिर भी वरुण देवता से प्रार्थना करता हूं, इसके बदले में किसी ब्राह्मण पुत्र को उसके ही आयु का हो अगर उसको बलि दी जाए तो तेरे इस उदर जलोदर के इस बीमारी को मैं कम कर सकता हूं। उसने कहा, अब हरिश्चंद्र ने कहा तो ये तो ठीक है। वो अब ढूंढने लगे कि कहाँ पुत्र, कहाँ कौन मिलेगा। तब असित नाम का एक ब्राह्मण था। उस असित नाम के ब्राह्मण ने, ब्राह्मण के पास बहुत बहुत दरिद्र था, घना दरिद्र था वो। तो उसके चार पुत्र थे। उसमें उसने कहा कि हरिश्चंद्र राजा अगर कहते हैं मुझे पर्याप्त धन देते हैं तो मैं मेरे पुत्र को बलि के लिए दे दूंगा। उनके चार पुत्र थे, जिसमें शुनःशेप था और उसके नाना चार पुत्रों के नाम थे। तो उन्होंने उस वय के, उसके आयु के बराबर शुनःशेप को चयन चयन कर लिया और कहा कि मैं इसको बलि देने के लिए तैयार हूं। तो उन्होंने कहा हजार गायें, उस दस हजार गाय और उसके साथ साथ धन, ऐश्वर्य और घर आदि सब दे दूंगा। वो बहुत संतुष्ट हो गया और पुत्र को दे दिया। वशिष्ठ महर्षि ने वरुण यज्ञ आरंभ कर दिया और कहा कि वरुण जी, उनका पुत्र नहीं मिल रहा है तो उसके बदले में मैं इन्हें बलि देना चाहता हूं। वरुण संतुष्ट नहीं थे। शुनःशेप को बांध दिया गया और जब शुनःशेप को पता चल गया कि मेरे पिता ने बलि देने के लिए मुझे बेच दिया है हरिश्चंद्र राजा को, तो वो भी बहुत दुखी हो गया। लेकिन क्या करता, गरीब था, उसको खंबे को बांध दिया गया। अब बलि चढ़ाने वाले थे। ये बात विश्वामित्र को पता चला। विश्वामित्र आए और वशिष्ठ को बहुत सारी बातें सुनाई और कहा कि किसी भी उसके बिना इच्छा के अगर तुम बलि देते तो बलि कैसी होगी, तुम क्यों बलि दे रहे हो उसको, बलि नहीं दे सकते और तुम बलि दे रहे हो तो ये बलि स्वीकार करनी नहीं जाएगी, मैं वरुण देवता को प्रार्थना करता हूं। वशिष्ठ परेशान हो गए। हरिश्चंद्र देखकर ये परेशान हो गए कि इधर अगर बलि रुक गई तो जलोदर कम नहीं होगा। और विश्वामित्र कहते हैं, तो विश्वामित्र ने कहा कि मेरी तपस्या का पूर्ण फल देता हूं और मैं विश्वामित्र को बिना बलि के बचा लेता हूं वरुण देवता को देकर। तब वशिष्ठ का अपमान हुआ, क्योंकि वो कुलगुरु थे, जो कार्य वो नहीं कर सके विश्वामित्र ने करने के लिए कहा। विश्वामित्र ये क्यों करना चाहते थे? तो विश्वामित्र की एक पत्नी थी, उसका नाम था उषा। वो वनवासी औरत थी और उनके साथ उनका प्रेम हो गया था और उसका ही पुत्र था यह शुनःशेप।
तो उन्होंने ये जब देखा कि ऐसा हो रहा है तो विश्वामित्र ने जब उसको रोका और जब उन्होंने अंतर्धान अपने मन से ध्यान में देखा, ये तो मेरा ही पुत्र है, मुझे तो इसको बताना ही होगा। तो उस उषा को हरिश्चंद्र ने, जब वो खाने के लिए भी दरिद्र होकर वन वन घूम रही थी, उसको हकाल दिया गया था, उसको शाप दे दिया गया था, तो वो वन वन घूम रही थी तब, और विश्वामित्र तपस्या में चले गए थे। उस समय उस स्त्री को हरिश्चंद्र ने अपने घर से अन्नदान आदि देकर उसको पाला पोसा और उसको एक झोपड़ी लगा के दी। जब विश्वामित्र तपस्या से वापस आए तो उषा को पूछा कि तेरा ये हाल किसने, तुझे किसने दिया ये धन, तू यहाँ कैसा जीती रही, किस प्रकार रही तूने जिया? तो उन्होंने बताया कि राजा हरिश्चंद्र ने मुझे खाना वगैरह दिया है। तो विश्वामित्र लगा कि उनका ऋण मैं चुकाना चुका देना चाहिए, और उन्हें उस ऋण को चुकाने के लिए वहां आए और उन्होंने कहा कि मैं तुम्हें बचा लेता हूं। जैसे ही वरुण देवता आए, वरुण देवता के उन्होंने कहा कि वरुण देवता, ये बलि की प्रथा तुमने कब से आरंभ की? मैं तुमसे प्रार्थना करता हूं। हरिश्चंद्र ने कहा भी होगा, तुमने बलि लेने की बात भी कही होगी। मैं मेरे तपस्या का फल पूर्ण देकर इस बलि प्रथा को मैं यहाँ रोक देना चाहता हूँ और शुनःशेप को बचाना चाहता हूँ। जब विश्वामित्र कह रहे तो विश्वामित्र का गुस्सा भी उनको पता था, नहीं कहूँ तो ये क्या कह देंगे, कुछ पता नहीं। वरुण देवता ने कहा ठीक है, मैं उनकी जलोदर को कम कर देता हूँ और शुनःशेप को बचाया गया। तो वरुण देवता ने कहा कि अब मैं किसका बेटा हूँ? बेच देने से मैं उसका सिख का तो बेटा नहीं, खरीदने वाले हरिश्चंद्र का बेटा हूँ, लेकिन बलि पीठ में चढ़ाने से मैं हरिश्चंद्र का बेटा भी नहीं, तो मैं अब किसका बेटा हूँ ये मुझे बता दें। तो उन्होंने कहा वरुण देवता ने इस बेटे को बचा कर लिया, इसलिए वरुण का बेटा हुआ, वरुण देवता का बेटा हुआ। इसलिए उन्होंने कहा कि अब जब कभी भी किसी भी पूजा में इस इसकी पूजा होगी तो वरुण देवता के साथ कलश में शुनःशेप का भी आह्वान किया जाएगा। और वरुण देवता में दो कलश स्थापन करते हुए, एक वरुण के पुत्र शुनःशेप की और एक वरुण देवता की स्थापना करते हुए इसकी पूजा की जाती है। ये कलश का विधान है। बहुत सारे ब्राह्मण हैं, वो जानते हैं अच्छी तरह, फिर भी मैं बता रहा हूँ कि शुनःशेप की कलश की स्थापना से इसकी पूजा की जाती है। वह एक कलश का विधान है ये हरिश्च राजा हरिश्चंद्र। तब राजा हरिश्चंद्र कहते हैं कि महर्षि वशिष्ठ, आप कुलगुरु होकर भी मुझ पर यह संकट क्यों आया? तो वशिष्ठ कहते हैं कि इसका इसका क्या हुआ? तो वरुण देवता ने वरुण देवता ने बताया कि वरुण देवता के कहने पर कलश कलश स्थापन की पूजा होने के बाद उन्होंने कहा कि यह जो आज स्थिति है यह कुल देवता की पूजा न करने के कारण हुई। जब यह पता चला कि पिताजी को बचा लिया गया है, अब उनका पुत्र राहुल भाग के आ गया, राहुल भाग के आया और जब आया तो सबने राज्याभिषेक हुआ राहुल का, और श्रेष्ठता स्थापना वगैरह सब हुई, कुछ कुलदेवता की पूजा हुई, सब हुई, राज्याभिषेक भी हुआ।
ఇటు పట్టుకో, ఇది పట్టుకొని ఓకే. ఇది
और जब यह पूजा पूर्ण हो रही थी, राज्याभिषेक हो रहा था, तो राजा हरिश्चंद्र अपने कुलगुरु को बुला बुलाकर पूजा कर रहा था।
క్లోజ్ చేసింది.
वो भूल गया कि विश्वामित्र को बुलाना चाहिए। जब विश्वामित्र को पता चला कि इतना सब करके मैं उसको बचाने के बाद, उसके पुत्र को सबको बचाने के बाद भी यह आज मुझे भूल गया,
రైట్. ఇది ఒక సెకండ్, ఒక్క సెకండ్, ఒక సెకండ్, ఒక్క నిమిషం మళ్ళీ ఇది పట్టుకో.
तो वे राज्य में आए और कहा कि क्या कुलगुरु वशिष्ठ, जिस कार्य को आप नहीं कर सके उसको मैंने करके बताया।
దీంట్లో పైసలు
क्या है? पढ़ते राजा हरिश्चंद्र का यह जो करना है ये ठीक है क्या? तो कहा विश्वामित्र तुम क्या चाहते हो, किसी उनके कुलगुरु को पूजा कर बुलाकर पूजा कर रहे हैं, ये क्या कहा? मेरा हरिश्चंद्र सत्यवादी है और वो जो करता है वो उसको मेरे कहने पर उसने किया है, उसके सत्य धर्म को कोई नहीं कर सकता, उसको कोई हरा नहीं सकता।
ఇది పట్టుకో, పట్టుకో,
तब विश्वामित्र कहते हैं कि अगर ये बात सत्य है और मेरी तपस्या का फल उसने अनुभव नहीं करता और उसको वो सत्य नहीं कहता है, तो, तो मैं आज से याद रखो, मैं तुम्हारे हरिश्चंद्र की सत्य की परीक्षा लूंगा।
ఇది
और विश्वामित्र ने सत्य की परीक्षा आरंभ की। बहुत सारे लोगों को इसका पता है कि राजा हरिश्चंद्र की सत्य परीक्षा किस तरह ली गई, क्या हुआ, ये सारी चीजें आपको सबको पता है।
ఇది ఫ్రంట్ బ్యాక్
<clears throat> उसके बाद राजा हरिश्चंद्र ने जब ये कहा तो फिर वशिष्ठ और विश्वामित्र के साथ, राजा हरिश्चंद्र के पिता का नाम त्रिशंकु था।
రైట్. అంటే ఎనిమిది ప్యాకెట్లు ఎనిమిది అయిపోయింది, కథం అయిపోయింది.
त्रिशंकु भी किसी तपस्या और किसी
ఇది ఫోటో తీస్తాను.
विशिष्टता के कारण वो भी शापित हो गए थे और त्रिशंकु को वशिष्ठ ने स्वर्ग नहीं भेजने की बात कही। त्रिशंकु को भी विश्वामित्र ने अपना नूतन स्वर्ग सृष्टि करते हुए उन्होंने कहा था, वहां भी कुलदेवता की पूजा नहीं हुई। त्रिशंकु को यहाँ लाकर उन्होंने फिर कुलदेवता की पूजा करवाई और कहा, इस प्रकार मैं आपको कहता हूं कि ये श्री रंगधाम रघुवंश को और सूर्यनारायण वंश को श्रेष्ठता के साथ कहा जाता है। और कहा जाता है कि जो इस मुक्तिनाथ में आकर यहाँ सभी ऋषियों ने जब उनका पश्चात शाप हुआ तो वरुण देवता ने कहा कि आज से जो कुलदेवता को भूल भी जाता है, जो कुलदेवता की पूजा भी नहीं करता, जो कुलदेवता को चाहता नहीं, वो इसके मैंने यहाँ वरुण के रूप में एक सौ आठ कुंड स्थापन किए हैं और यहाँ एक पापी कुंड और पुण्य का कुंड दो भी स्थापन किया हूँ रात में वहाँ या मुक्तिनाथ में।
నాకు ఆ డైరీ అది ముక్తిధామ్ ఉంది బయట, ముక్తిధామ్ బయట ఉంది కదా, అదే తీస్తే
जो इस एक सौ आठ कुंड के साथ स्नान करते हुए पहले पापी कुंड में स्नान करे, बाद में पुण्य कुंड में स्नान करता है, उसके कुलदेवता का दोष अगर मालूम भी नहीं रहता, कुलदेवता की पूजा भी उसने कभी नहीं की या उसने नहीं किया, तो उसको उस सारे पूजा से धन्य करते हुए उसके वंश को बढ़ाने का, उसको पति और सुख सारा देकर उसके पुत्र और पौत्रों तक सात पीढ़ियों तक उसके उसके घर में वंश दूंगा, उनके घर में अच्छा पति पत्नी और परिवार सुख प्रदान करूंगा। जो इस एक सौ आठ कुंडों के जल से प्रोक्षण स्नान कर लेते हैं और इस पापी कुंड में स्नान करते हुए पुण्य कुंड में स्नान करते हैं, उनको यह मैं आशीर्वाद देता हूँ। ऐसे वरुण देवता ने कहा। यह मुक्तिनाथ का श्रेष्ठ और ये श्रीरंग धाम, यहाँ जहाँ विष्णु श्रेष्ठ है। और इसके बाद जब प्रलय हुआ तो उसके बाद नरनारायण भी आए, और यही नरनारायण अपने में कहते हैं कि बाद में द्वापर युग में श्री कृष्ण और अर्जुन हुए। उसके बाद यही मत्स्येंद्रनाथ और गोरखनाथ हुए नाथ संप्रदाय में। यहाँ एक पहले से कल्पवृक्ष रहता था, उस कल्पवृक्ष की पूजा कहते हैं कि उस कल्पवृक्ष में तैंतीस कोटि पत्ते पत्ते थे उसको, और नाथ संप्रदाय के लोगों ने उसके सामने तपस्या करते हुए हर एक बार हर एक मंत्र को अपने साबर विधान से मंत्रों से उसकी श्रेष्ठता की, और उन्होंने एक एक साबर मंत्र करते गए, और उस साबर मंत्र उस पीपल के पत्ते पर वो मंत्र आता था, और मंत्र जैसे वो पीपल का पत्ता नीचे नीचे जैसा ही गिरता था, अगर मैं ये मंत्र की सिद्धि देते हो तो ये गिरा हुआ पत्ता फिर झाड़ को जाके अटक जाए, ऐसा नाथ संप्रदाय के लोग कहते थे, और जाके वो पत्ता चिपक जाता था। इस प्रकार उन्होंने तैंतीस कोटि देवताओं की सिद्धि यहीं इसी मुक्तिनाथ की। आज पीपल का वृक्ष दिखता नहीं हो या है या नहीं हो ये बात अलग है, लेकिन यहाँ कल्पवृक्ष था और नाथ संप्रदाय की पूर्ण मंत्र की शाखाएं, मंत्र की विधान, मंत्र का श्रेष्ठता, अब नाथ संप्रदाय को या नवनारायण को हम यहाँ स्मरण करते हैं या श्रेष्ठता प्राप्त करते हैं। तो यहाँ मैंने जैसे आपको कहा कि दस महाविद्याओं का मैंने इस बार नवरात्रि में साबर विधान का मंत्र दिया था और कहा था कि यहाँ अगर तुम एक बार भी इस मंत्र को बोल लेते हो तो उसकी श्रेष्ठता आपको नाथ संप्रदाय से प्राप्त होगी।